Hello students and welcome back. आज के क्लास में हम पढ़ेंगे DOUBLING PERIOD. DOUBLING PERIOD एक बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है, बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट है, जिसमें एक दो रूल, एक rule of 72 और एक rule of 69, जिसमें ये बताता है कि एक पैसा जो है कितने साल में डबल हो जाएगा। जैसे आज मैं हजार रुपये इन्वेस्ट करता हूँ एक पर्टिकुलर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैंक में, तो कितना साल के बाद मेरा जो पैसा है वो डबल हो जाएगा, मतलब 2000 रुपया मिलेगा मुझे आफ्टर हाउ मेनी ईयर्स। ठीक है, तो DOUBLING PERIOD बेसिकली बताएगा कि what is the time period that a investment will take to double itself. Double होने में कितने साल लगेंगे। ठीक है, ऐसे तो हम नॉर्मली कैलकुलेट कर ही सकते हैं कितना साल बाद डबल होगा, लेकिन एक बहुत ही शॉर्टकट फॉर्मूला बनाया गया है जो है कि rule of 72 और rule of 69, जो कि एक इजी तरीका बताता है DOUBLING PERIOD के अंदर। ठीक है, देखना, doubling period means the time that an amount take to double itself at a certain rate of interest. It can be calculated by following rules. तो इसको नोट डाउन कर लेना। ठीक है, एक है rule of 72 और दूसरा है rule of 69। Rule of 72 जो है वो बोलता है doubling period equals to 72 divided by rate of interest. और जो rule of 69 है वो बोलता है doubling period equals to 0.35 plus 69 divided by rate of interest. दोनों ही अपने आप में करेक्ट फॉर्मूला है और ऑलमोस्ट जो आंसर है वो सेम ही देता है, बस एक माइनर डिफरेंस थोड़ा सा आएगा आंसर के अंदर। ठीक है, देखना, तो एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग, इस एग्जाम्पल को भी नोट डाउन कर लेना। If you deposit 5000 today, आज अगर हम 5000 रुपए डिपॉजिट करते हैं at 6% rate of interest, in how many years will this amount get doubled? तो आज अगर मैं अगर 5000 रुपए इन्वेस्ट करता हूं और रेट ऑफ इंटरेस्ट है 6%, तो कितने साल में जो पैसा है वो डबल हो जाएगा? Solve by using rule of 72 and rule of 69। तो rule of 72 और 69 से हम सॉल्व करके देखते हैं। ठीक है, तो लिखते हैं सॉल्यूशन। पहला मैं सॉल्व करता हूं rule of 72 से, जिसका फॉर्मूला था 72 divided by rate of interest. तो 72 divided by 6, rate of interest कितना है 6, तो इसका मतलब है DOUBLING PERIOD is 12 years. मतलब 6% इंटरेस्ट पे अगर मैं पैसा लगाता हूँ पाँच हज़ार रुपये, तो 12 साल के बाद मेरा जो पैसा है वो डबल हो जाएगा, मतलब दस हज़ार रुपया मुझे वापस मिलेगा। ये कौन से रूल के हिसाब से है? रूल ऑफ 72 के हिसाब से। Similarly what does rule of 69 tells, देखना रूल ऑफ 69 ये क्या बताता है, देखते हैं। इसका फॉर्मूला है 0.35 plus 69 divided by rate of interest. तो 0.35 प्लस 69 बाय 6, तो ये आएगा 0.35 प्लस 11.5 which is 11.85 years. तो रूल ऑफ 69 भी ऑलमोस्ट उतना ही साल बोलता है, डबल होने में टाइम लगेगा, दैट इज 11.85 ईयर्स। ठीक है, दोनों ही अपने आप में करेक्ट है, अराउंड पूरा एग्जैक्ट आंसर दोनों ही नहीं दे पाएगा, एक राउंड फिगर आंसर हमको दे सकता है और बहुत ही माइनर डिफरेंस आएगा दोनों के अंदर। क्लियर है ये? तो ये हो गया रूल ऑफ 72 एंड रूल ऑफ 69, जो कि बताता है कि पैसा को कितना साल लगता है डबल होने में। ऐसे तो हम एग्जैक्ट कैलकुलेट कर सकते हैं कितना साल लग रहा है, बट अगर हम एक रूल ऑफ थंब चाहते हैं, फटाक से जानना चाहते हैं, ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करना चाहते, एक मिनट में एक राउंड आंसर जानना चाहते हैं, तो हम लोग वहां पर यूज कर सकते हैं रूल ऑफ 72 और रूल ऑफ 69, जो कि बहुत जल्दी से आंसर बता देता है कि जो DOUBLING PERIOD है वो कितना ईयर्स होगा। ठीक है, तो मैं होप करता हूँ ये क्लियर हुआ होगा। बहुत ही इजी, बहुत ही छोटा सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, लेकिन बहुत यूजफुल है। ठीक है, रियल लाइफ के अंदर भी बहुत यूजफुल है। प्लस एग्जाम में अगर आ जाता है रूल ऑफ 72 लगाओ, तो बेटा जो पढ़ा नहीं होगा ना वो लगा नहीं पाएगा रूल ऑफ 72। तो दिख जितना भी इजी रहा हो ये, लेकिन एग्जाम में अगर हम नहीं पढ़ के गए हैं इसको, तो हम कभी भी वहां पर जो है रूल ऑफ 72, रूल ऑफ 69 जो है हम लोग उसको यूज नहीं कर पाएंगे। बात समझ में आ रहा है? चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इसको नोट डाउन कर लेना, सॉल्यूशन को, एग्जाम्पल को, और उसके पहले जो DOUBLING PERIOD का नोट्स था, ये सबको जो है कॉपी में अच्छे से नोट डाउन करके रखना। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अभी के लिए इतना। Thank you and bye bye.